Hello everyone, my name is Ketan Sarawagi and I welcome you all over the online platform of Civil Panda. हमारी जो ये सीरीज चल रही है यूनिट नंबर नाइन की M P P S C के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन के सिलेबस की, उस हम सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हमारी तीसरी वीडियो है जिसके अंतर्गत हम इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की आज शुरुआत कर रहे हैं। आज हम इस टॉपिक के अंतर्गत कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज को जानेंगे। हम जानेंगे कि आखिर इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी होती क्या है, उसके कुछ प्रकार के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे इस लेक्चर से। तो वेरी फर्स्ट हमको जानना पड़ेगा इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में कि आखिर इंफॉर्मेशन होती क्या है, what do you understand by information. तो ध्यान से समझेंगे हम इस बात को। यदि मैं आपसे बात करता हूं इंफॉर्मेशन की, तो इंफॉर्मेशन से पहले मैं आपको डाटा बता देता हूं कि आखिर डेटा क्या होता है। यदि डेटा या डाटा ये जो शब्द है इसका इस्तेमाल हम करते हैं collection of facts and figure. यदि एक जगह फैक्ट्स और फिगर्स को रख दिया जाए तो उनको हम क्या कहते हैं, collection of facts and figures को हम कहते हैं डेटा। ठीक, और इसी डेटा को यदि सिस्टमेटिक वे में अरेंज कर दिया जाए, systematically arranged data, systematically arranged data जो होता है वही क्या कहलाता है, वही हम इसी को बोलते हैं इंफॉर्मेशन, इसको ही हम इंफॉर्मेशन बोलते हैं। चलिए अब मैं आपको एक एग्जाम्पल के जरिए समझाने की कोशिश करता हूँ। हमारे घर में मान के चलते हैं कि बर्तन धुले, साफ हुए और उसको एक टोकरी में रख दिया गया। यदि टोकरी में उन सारे बर्तनों को एक साथ धो करके रख दिया गया है तो उस टोकरी में सभी तरह के बर्तन एक ही जगह पर रखे हुए हैं। इसका मतलब वो टोकरी क्या है, हमारा डेटा है। मतलब all types of data, all types of facts and figures एक जगह पर कलेक्टिव फॉर्म में रखे हुए हैं। ठीक है, अब जब मैं यदि इस कलेक्टिव फॉर्म को प्रॉपरली अरेंज कर दूं, अब हमारे यहाँ पर क्या होता है, बर्तन रखने वाला स्टैंड है। अब आपको पता होता है ये हाउसिंग है, इस हाउसिंग में अलग अलग सेगमेंट्स बटे हुए होते हैं, सेगमेंट्स बने हुए होते हैं। अब इस सेगमेंट्स को देख करके आपको पता होता है कि इस जगह पर क्या चीज रखनी है। जैसे फॉर ये एग्जांपल, ये बड़े खांचे में आप क्या रखते हैं, बड़ी थाली या बड़ा प्लेट रखते हैं। इन छोटे छोटे जगहों पर छोटे छोटे प्लेट्स, यहाँ पर आपने कटोरी रख दी। यदि इस तरह का कोई आपको हुक्स दिखाई देता है तो वहां पर आप चम्मच रखते हैं। इसका मतलब क्या है, ध्यान से समझेंगे, आपने यूज किया है लॉजिक्स। यदि आप लॉजिक का इस्तेमाल करते हुए उस डेटा को, उस टोकरी में रखे हुए बर्तनों को सिस्टमेटिकली अरेंज करते हैं with the help of logics, यदि लॉजिक्स का इस्तेमाल करते हुए, तो ये data, systematically arranged data with the help of logics क्या कहलाता है, इंफॉर्मेशन कहलाता है। This is called information. So systematically arranged data with the help of logics is termed as information, उसे हम इंफॉर्मेशन कहते हैं। तो आपको कई बार एमसीक्यूज के तौर पर भी इस तरह का एक डेटा देखने को क्वेश्चन मिलते हैं कि एक डेफिनेशन दे दी, उसमें मल्टीपल ऑप्शंस दे दिए, या इंफॉर्मेशन का क्या ये सटीक एक्सप्लेनेशन है या या नहीं, स्टेटमेंट और रीजन, एसर्शन और रीजन जैसे कोई क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो प्रॉपर डेफिनेशन क्या होगी इंफॉर्मेशन की, इसको याद रखना अत्यंत आवश्यक है। Systematically arranged data with the help of logic is termed as information. इसको हम इंफॉर्मेशन, अब ध्यान से समझेंगे इंफॉर्मेशन क्या क्या हो सकता है। तो इंफॉर्मेशन आपका ड्रीम, यदि आपका ड्रीम है तो वो भी एक इंफॉर्मेशन है। क्यों? क्योंकि छोटे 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 जो भी आपने ऑब्जर्वेशंस लिए, उन ऑब्जर्वेशंस को कलेक्टिव फॉर्म में यदि देखा जाए, यदि सिस्टमेटिकली अरेंज्ड कर दिया जाए, तो वही ड्रीम हमारा क्या है, इंफॉर्मेशन कहलाएगा। अब यदि मैं आपसे कहूं कि क्या हमारे थॉट्स भी हैं, तो हाँ बिल्कुल, हमारे जो आपके थॉट्स हैं, जो हमारे आइडियाज हैं, जो थॉट्स हैं, वो सब भी क्या कहलाएंगे, इंफॉर्मेशन। क्यों? क्योंकि हम लॉजिक्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं उन इंफॉर्मेशन को डेवलप करने के लिए। तो यही जो हमारी कलेक्टिव फॉर्म में इंफॉर्मेशन यदि देखी जाए तो उसको हम बोलते हैं नॉलेज। तो यदि इसी नॉलेज को ट्रांसफर किया जाए तो उसी को हम क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन कहते हैं। तो ध्यान से समझें, यदि ट्रांसफर ऑफ नॉलेज हो रहा है, यदि नॉलेज एक एंड से दूसरे एंड में ट्रांसफर हो रहा है, शेयर हो रहा है, तो शेयरिंग ऑफ नॉलेज, नॉलेज का शेयर होना ही क्या कहलाएगा, नॉलेज का शेयर होना ही या इंफॉर्मेशन का शेयर होना ही कम्युनिकेशन कहलाता है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो नॉलेज की sharing is termed as communication. अब मैं यदि इस एंड की बात करूं जहां से नॉलेज ट्रांसमिट हो रहा है, तो इस एंड को हम बोलते हैं सोर्स एंड, इसको हम बोलते हैं सोर्स एंड या सेंडर के नाम से भी हम जानते हैं। यदि मैं आपसे बात करूं दूसरे एंड की, तो दूसरा एंड जो कहलाता है वो डेस्टिनेशन कहलाता है, ये डिजायर्ड डेस्टिनेशन होता है। इस एंड को हम बोलते हैं सोर्स एंड और इस एंड को बोलते हैं डेस्टिनेशन एंड ड्यूरिंग कम्युनिकेशन, जब नॉलेज की शेयरिंग चल रही होती है। क्या आपको याद रहेगा? यही है कम्युनिकेशन। तो अब हमने जान लिया कि आखिर इंफॉर्मेशन क्या है और ये भी जान लिया कि कम्युनिकेशन क्या है। तो टेक्नोलॉजी क्या होती है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी क्या होती है, इसको जानते हैं। तो ध्यान से समझेंगे कि इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी क्या होती है। ऐसी अच्छा, उससे पहले मैं अब आपको टेक्नोलॉजी के बारे में भी थोड़ा बता दूं। तो उससे पहले हम जानेंगे कि साइंस और टेक्नोलॉजी में डिफरेंस क्या है। ये हम पहले भी बात कर चुके हैं, साइंस और टेक्नोलॉजी में डिफरेंस क्या है। यदि मैं आपसे बात करता हूं साइंस, तो साइंस क्या है, it is the collection of all the basic principles, laws and theories related to different phenomena. अलग अलग फेनोमेना या अलग अलग रिसर्च वर्क के बाद जो भी हमें प्राप्त रिजल्ट होते हैं उनसे हम अलग अलग प्रिंसिपल्स या फिर लॉज या फिर थ्योरीज को डिफाइन करते हैं। और यही collection of principles, laws and theory को ही हम कंसोलिडेटेड फॉर्म में क्या कहते हैं, साइंस कहते हैं। अब ध्यान से समझे कि टेक्निक टेक्नोलॉजी क्या है।
यदि मैं आपसे बात करता हूं applied format of these principles, laws and theories for the development of human society, then it is termed as technology. तब हम उसे क्या कहते हैं, टेक्नोलॉजी के नाम से जानते हैं। मतलब जब भी प्रिंसिपल, जो भी प्रिंसिपल्स, लॉज या थ्योरीज, जितने भी सिद्धांत हमने विज्ञान में पढ़े हैं, उन सब थ्योरीज को यदि अप्लाइड फॉर्मेट में, यदि उनका अनुप्रयोगिक रूप देखा जाए तो उसे ही हम क्या कहते हैं, टेक्नोलॉजी के नाम से जानते हैं, प्रौद्योगिकी के नाम से जानते हैं। सो, अब हम प्रॉपर एक डेफिनेशन पे आ गए हैं, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो क्या कहलाती है ये? एक ऐसी शाखा है विज्ञान की जो कि अप्लाइड फॉर्मेट में, अनुप्रयोगिक रूप में, which utilizes all the basic principles and basic phenomena related to science and science for the purpose of communication और for the purpose of sharing of information. So it is the branch of science, it is the applied branch of science in which all the basic principles of science is used for the purpose of uh, sharing information is termed as information technology. इस डेफिनेशन को आपको बार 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 सुनना है ताकि आपको ये चीज याद हो जाए, और ये बेसिक uh, जो ये डेफिनेशन है ये आपकी आई सी टी की डेफिनेशन हो जाएगी, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के एक बेसिक डेफिनेशन बन करके तैयार हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे यदि हम बात करते हैं तो ये हम बात करेंगे steps of establishment of communication. जब भी दो नोड्स के बीच में, मान के चलें एक नोड ए है और दूसरी नोड बी है, अब इन दो नोड के बीच में जब भी कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होगा तो उसके स्टेप्स होते हैं। अब ये स्टेप्स नंबर में फोर होते हैं, ध्यान रखें ये भी एक एम सी क्यू का पॉइंट है कि कितने स्टेप्स में कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होता है। तो ध्यान से सुने, चार स्टेप्स में कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होगा, कोई भी कम्युनिकेशन। पहला step, very first step is ping. सबसे पहले यदि मान के चलो आपको किसी के साथ कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करना होता है तो आप हाथ हिला करके बोलते हो ना हेलो हेलो, सुनाई दे रहा है हेलो, तो आप क्या कर रहे हो, पिंग कर रहे हो, मतलब आप उसके साथ पहली बार, ये this is the first step. तो ping is the first step for communication. इस पिंग की एवज में ये बी ए तक वापस एक्नॉलेज पहुंचाता है, सामने वाला भी आपको बोलता है हेलो, मतलब मुझे तुम्हारी आवाज आ गई, मैंने तुम्हें सुन लिया। तो आपने सबसे पहले क्या बोला, पहले ए इसको बी को बोल रहा है हेलो, और बी रिप्लाई में भी क्या कर रहा है हेलो। इसका मतलब ये है कि मैंने तुम्हारी आवाज सुन ली, अब मैंने तुमको सुन सकता हूं, मैं तुमको सुन सकता हूं। अब ये तीसरी स्टेप में क्या होगा, तीसरे स्टेप में आएगा रिक्वेस्ट। तीसरे स्टेप में ये ए बी से बोलेगा भाई दस रुपए दे दे। ऐसे समय पर क्या होगा, यदि वो इंफॉर्मेशन या यदि वो डेटा बी के पास अवेलेबल है तो ऐसे समय पर वो इसको इस रिक्वेस्ट के एवज में रेस्पॉन्स देगा।
अब ये रेस्पॉन्स आइदर पॉजिटिव या नेगेटिव भी हो सकता है, आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव भी हो सकता है। यदि होंगे दस रुपए तो दे देगा, नहीं होंगे तो मना कर देगा कि भाई दस रुपए चेंज नहीं है मेरे पास। तो इसका मतलब क्या हुआ, इस तरीके से इन चार स्टेप से, first is ping, second one is acknowledgement, third is request and fourth is response. इस तरीके से कोई भी कम्युनिकेशन जो होता है वो एस्टेब्लिश होता है। तो ये चार बेसिक स्टेप्स हैं for the establishment of communication. तो ध्यान से इस बात को याद रखेंगे कि चार स्टेप्स में कंप्लीट होता है। चार स्टेप्स कौन कौन से? पिंग, एक्नॉलेज, रिक्वेस्ट और then request. चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से कम्युनिकेशन होता है, उससे संबंधित कुछ टर्म्स को जानते हैं। ये मान के चलते हैं कि ये सैटेलाइट है हमारी, है ना, ये क्या है, उपग्रह सैटेलाइट है, और ये हमारे पास अर्थ सेगमेंट है, मतलब पृथ्वी की सतह पर मौजूद जो सेगमेंट होता है, जो हिस्सा होता है कम्युनिकेशन का, ये वो, जैसे कि हमारे टावर्स वगैरह। इन टावर्स से यहां से रिक्वेस्ट सिग्नल या पिंग सिग्नल पहुंचता है। तो जब भी, हमेशा ध्यान रखें, यदि सोर्स क्या हो, अर्थ सेगमेंट हो और वो पहुंच रहा है सैटेलाइट की तरफ, ये डेस्टिनेशन हो, ये सोर्स हो और ये क्या हो जाए, डेस्टिनेशन हो जाए, तो ऐसे में सदैव ये जो सिग्नल्स ऊपर अपलोड हो रहा है, अपलिंक जा रहा है, तो इसको हम बोलते हैं अपलिंक सिग्नल्स। इनको क्या बोलते हैं, अपलिंक सिग्नल्स के नाम से जानते हैं। और जब भी कम्युनिकेशन, सॉरी फॉर that, ये जो ये जो गलत ये बना हुआ है कि यदि मैं आपसे बात करूं तो ये उल्टा तीर बन गया है यहाँ पर, है ना, इसको ध्यान से समझेंगे हम। एक्चुअली इसका जो डायरेक्शन होना चाहिए ये नीचे की तरफ होना चाहिए सदैव। जब अब यदि ये इस कंडीशन में ये सोर्स हो जाए, ये जो हमारा सैटेलाइट है ये क्या हो जाएगा, सोर्स, और यहां से सिग्नल अर्थ सेगमेंट की तरफ आ रहा है और ये डेस्टिनेशन है, तो ऐसे में ये कहलाएगा डाउन लिंक। असल में क्या कहलाएगा, डाउन लिंक के नाम से जाना जाएगा। तो अपलिंक और डाउन लिंक क्या होता है, ये बहुत अहम बात है, कई बार क्वेश्चन आ सकता है, आया है कि अपलिंक सिग्नल्स क्या होते हैं, जिसमें अर्थ सेगमेंट से सैटेलाइट को भेजे जाने वाले जो सिग्नल्स होते हैं वो सदैव अपलिंक सिग्नल्स होते हैं, और जब सैटेलाइट कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करती है अर्थ सेगमेंट के साथ तो वो कहलाते हैं डाउनलिंक सिग्नल्स कहलाते हैं। तो ये अपलिंक और डाउनलिंक क्या होता है ये हमेशा ध्यान रखें, ये इंपॉर्टेंट था, तो ये मैंने आपको बताया कम्युनिकेशन। अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन की, कितने तरह के कम्युनिकेशन होते हैं या कम्युनिकेशन का वर्गीकरण किस तरह से हो सकता है। अब अपन अलग अलग आधारों पर पढ़ रहे हैं। जो हम पहली बार पहला आधार देख रहे हैं तो पहला आधार है नंबर ऑफ नोड्स, कितने नंबर ऑफ नोड्स होंगे। तो ध्यान से समझें, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन की यदि मैं बात करता हूं तो नंबर के आधार पर ये दो तरह के हो जाते हैं, दो तरह के कम्युनिकेशन होते हैं, ध्यान से समझेंगे। एक कहलाता है point to point, point to point communication, या हम दूसरे शब्दों में दूसरी भाषा में इसे पीयर टू पीयर कनेक्शन भी बोलते हैं, पीयर टू पीयर कम्युनिकेशन के नाम से भी जानते हैं। और दूसरा जो होता है वो होता है ब्रॉडकास्ट।
दूसरा जो होता है वो ब्रॉडकास्ट कहलाता है। तो ध्यान से समझे, पॉइंट टू पॉइंट में क्या होगा समझते हैं। यदि मान के चले ये ए है और ये बी है, यदि इंफॉर्मेशन सिर्फ इन दोनों के बीच में ही शेयर हो रही है, अब वो किसी भी डायरेक्शन में फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन हो उससे कोई लेना देना नहीं है। अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ दो ही नोड यदि आपस में एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन की शेयरिंग कर रहे हैं, so that type of communication will be termed as point to point communication और पीयर टू पीयर कम्युनिकेशन। फिर से बता रहा हूं, बहुत ध्यान से समझे, जब सिर्फ दो नोड ही कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करें और दो नोड के बीच में एस्टेब्लिश्ड कम्युनिकेशन जो होगा वो उनके बीच में यदि इंफॉर्मेशन की शेयरिंग हो रही है तो वो कहलाएगा पॉइंट टू पॉइंट या फिर पीयर टू पीयर कम्युनिकेशन कहलाता है। अब ध्यान से सुने, यदि ऐसा समय पर जब एक जो हो वो ट्रांसमीटर है, मतलब एक ही सोर्स है, अब यहां पर एक सोर्स था और एक ही डेस्टिनेशन था, बट यदि एक नंबर ऑफ सोर्स हो बट मल्टीपल नंबर ऑफ यदि डेस्टिनेशंस हो या हो सकते हो, तो ऐसे समय पर इस तरह का जो कम्युनिकेशन होगा वो कहलाएगा ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन। इसको हम ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन के नाम से जानेंगे। तो ये दूसरा टाइप हो गया on the basis of number of nodes. तो नंबर ऑफ नोड्स के आधार पर हमने पढ़े कि कम्युनिकेशन दो तरह का है, पहला is point two point या peer to peer and second one is broadcast. यदि अपन पॉइंट टू पॉइंट की बात करते हैं तो इसमें क्या होगा, दो ही नोड्स होंगे, एक सोर्स होगा और एक डेस्टिनेशन होगा। और यदि मैं ब्रॉडकास्ट की बात करूं तो एक सोर्स होगा और multiple number of destination source destination nodes हो सकते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा types of communication on the basis of number of nodes. Last point हम देखते हैं types of communication on the basis of flow of signal. Flow of signal, किस डायरेक्शन में सिग्नल्स का फ्लो होगा उसके आधार पर अपन यदि देखें तो कम्युनिकेशन दो तरह से होता है डिवाइड, है ना। तो ध्यान से समझेंगे, एक होता है वन वे कम्युनिकेशन, इसको हम बोलते हैं वन वे कम्युनिकेशन, और दूसरा जो कहलाता है वो कहलाता है टू वे कम्युनिकेशन। ठीक, एक हो गया वन वे कम्युनिकेशन और दूसरा हो गया टू वे कम्युनिकेशन। ये बहुत लेमैन लैंग्वेज है। यदि हम इसको थोड़ा टेक्निकल लैंग्वेज में देखें तो इसको हम जानते हैं सिंप्लेक्स के नाम से, सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन, और इसको हम जानते हैं duplex mode of communication. Simplex mode of communication और ड्यूप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन के नाम से जानते हैं। अब ध्यान से देखें, सिंप्लेक्स में क्या होगा, पहले इसको समझ। यदि मैं आपसे सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन की बात करूं तो सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन जो होगा वो क्या कहलाएगा, ध्यान से देखें। यदि मैं आपसे बात करूं सिंप्लेक्स मोड की तो ये दो नोड हैं हमारे, एक हो गया ए और दूसरा हो गया बी।
ऐसे समय पर ये ए और ये बी की यदि मैं बात करता हूं तो इसके पास एक एंड पर ट्रांसमीटर है और दूसरे एंड पर क्या होगा, रिसीवर होगा। ट्रांसमीटर क्या होता है? एक ऐसा इक्विपमेंट, एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जो कि सिग्नल्स को रिसीव करने, ट्रांसमिट करने का काम, प्रोजेक्ट करने का काम करता है, और दूसरा जो कि रिसीव करने का काम करता है, गैदर करता है इंफॉर्मेशन को, वो कहलाता है रिसीवर। इसके बारे में हम डिटेल्स में और आगे जानेंगे। अभी बस हम इतना समझ रहे हैं कि यदि एक एंड पर क्या हो, सिर्फ ट्रांसमीटर हो, और दूसरे एंड पर क्या हो, सिर्फ रिसीवर हो, तो ऐसे समय पर ये सिर्फ सोर्स कहला गया और ये सिर्फ क्या कहला गया, डेस्टिनेशन। अब ऐसे समय पर ये क्या हो रहा है, एक ही डायरेक्शन में फ्लो ऑफ सिग्नल्स चलेगा। अब ये ब्रॉडकास्ट भी हो सकता है और पीयर टू पीयर या पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन भी हो सकता है। तो मेरी बात ध्यान से समझें, ये कहलाएगा सिंप्लेक्स फॉर्म। ये क्या कहलाएगा, सिंप्लेक्स फॉर्म में कहलाता है। This is simplex mode of communication. ठीक है, आगे की बात करते हैं। अब मैं आपको ड्यूप्लेक्स की बात बताता हूँ कि ड्यूप्लेक्स क्या होता है, तो ध्यान से समझेंगे। अच्छा, अब यदि मैं ड्यूप्लेक्स की बात करूं तो इस ड्यूप्लेक्स को भी हम दो हिस्सों में बाइफर्केट करते हैं। दो हिस्सों में कैसे बाइफर्केट करते हैं, एक कहलाता है हाफ ड्यूप्लेक्स और एक होता है फुल ड्यूप्लेक्स। तो अब मैं एक एक करके इनको समझाने की कोशिश करता हूं। यदि मैं आपसे बात करूं हाफ ड्यूप्लेक्स की, तो हाफ ड्यूप्लेक्स क्या होता है, ध्यान से समझें। हाफ ड्यूप्लेक्स कम्युनिकेशन में भी ये दो नोड्स हैं, मान के चले, एक इन दोनों के पास ही ट्रांसमीटर भी है और रिसीवर भी है। इसके बाद भी इसके पास भी रिसीवर और ट्रांसमीटर दोनों हैं, बट बहुत ध्यान से समझें, एक समय पर एट the same time यदि इसका ट्रांसमीटर ऑन है तो इसका रिसीवर ऑन होगा, और यदि इसका रिसीवर ऑन है तो इसका ट्रांसमीटर ऑन होगा। मतलब या तो एक समय पर फ्लो ऑफ सिग्नल इस डायरेक्शन में होगा, मतलब फ्रॉम ए टू बी होगा, और या तो फिर उस दूसरे टाइम पर क्या होगा, बी टू ए हो पाएगा। मतलब एट the same time या तो वो ए से बी की तरफ चलेगा, यदि फिर दूसरी की क्षण की बात करें तब फिर वो बी से ए की तरफ हो पाएगा। तो मतलब इसका ये है, एक समय पर हैं दोनों ही इक्विपमेंट्स दोनों के पास, मतलब इसके पास भी ट्रांसमीटर, इसके पास भी रिसीवर, और रिसीवर और ट्रांसमीटर दूसरे एंड पर भी है, बट एक समय पर या तो ट्रांसमीटर काम कर रहा होगा या फिर रिसीवर काम कर रहा होगा। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है वॉकी टॉकी। आपने देखा होगा जो हमारे पुलिस ऑफिसर्स होते हैं ये वॉकी टॉकी लेकर के चलते हैं। बाय डिफॉल्ट इनमें रिसीवर ऑन होता है, बाय डिफॉल्ट आप इनमें से देखना है, इसमें से आवाज आती रहती है, मतलब बाय डिफॉल्ट क्या ऑन है, रिसीवर ऑन है। जैसे ये एक बटन को प्रेस करते हैं ये स्विच कर जाता है किसमें, ट्रांसमीटर में। अब ट्रांसमीटर के जरिए ये अपना बोलना शुरू करते हैं और फिर बोलने के बाद अंत में बोलते हैं ओवर एंड आउट, मतलब कि हाँ मेरी बात पूरी हो गई। अब ये रिलीज कर देते हैं, ऑटोमेटिकली वो वापस स्विच हो जाता है किसकी तरफ, रिसीवर की तरफ। तो इस तरीके से कुछ देर के लिए ही उन्होंने क्या स्विच किया, ट्रांसमीटर पर स्विच किया, और दूसरे एंड पर क्या स्विच हो गया होगा, ऑटोमेटिक हमेशा रिसीवर बाय डिफॉल्ट तो रहता ही है। तो कुल मिलाकर के मैंने आपको बताया कि एक समय पर एक ही डायरेक्शन में फ्लो ऑफ सिग्नल हो पाएगा। बात समझ में आ गई, ये कहलाता है हाफ ड्यूप्लेक्स। अब हम बात करते हैं फुल ड्यूप्लेक्स की। तो अब ध्यान से समझे क्या होगा।
एक नोड ये है और दूसरा नोड ये है। यदि मैं आपसे बात करूं ए और बी की, तो दोनों के पास ही ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों ही है, जैसे उसमें था, है ना, तब तो ये ड्यूप्लेक्स कहला रहा है। तो अब ध्यान से सुनेंगे, एट the same time दोनों ही डायरेक्शन में फ्लो ऑफ सिग्नल हो सकता है। जैसे कि हमारा फोन कॉल्स, क्या आप मम्मी से कभी बात करते हुए ऐसा बोला, हाँ मम्मी मैंने खाना खा लिया, ओवर एंड आउट? ऐसा नहीं हुआ। ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आपको आपका सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है, या यूं कहें हाफ ड्यूप्लेक्स नहीं है। ऐसे समय पर आपने क्या किया, डुअल मोड ऑफ कम्युनिकेशन इस्तेमाल किया, वो भी कौन सा, फुल ड्यूप्लेक्स मोड आपने इस्तेमाल किया है। ऐसे समय पर जब आप बोल रहे होते हैं, इस बीच में मम्मी इंटरप्ट करके आपको बोल भी सकती कि नहीं नहीं बस करो, अब अपनी बात मत करो, मेरी बात सुनो। तो इसका मतलब क्या है, एट the same time उसी क्षण आपका signals from A to B भी जा रहा है और बी टू ए भी जा रहा होता है। इसको हम बोलते हैं full duplex mode of communication. तो इस तरीके से types of communication flow of signal के आधार पर दो हिस्सों में बटे। वन वे कम्युनिकेशन जिसे हम सिंप्लेक्स फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन बोलते हैं, जिसमें एक एंड पर ट्रांसमीटर और दूसरे एंड पर रिसीवर होता है। और यदि मैं टू वे कम्युनिकेशन की बात करूं, इसका मतलब हम ड्यूप्लेक्स के नाम से जानते हैं टेक्निकल भाषा में। ये दो तरह के होते हैं, हाफ ड्यूप्लेक्स और फुल ड्यूप्लेक्स। हाफ ड्यूप्लेक्स मतलब एक समय पर, एक क्षण पर एक ही डायरेक्शन में फ्लो ऑफ सिग्नल्स होगा, बट फुल में हमेशा एक क्षण पर दोनों डायरेक्शन से flow of communication, flow of signals हो सकता है, it is possible. तो यही था आज का हमारा लेक्चर। Thanks for today. इसी सीरीज के साथ जुड़े रहिए ताकि नाइन्थ यूनिट कंसोलिडेटेड फॉर्म में फटाफट काफी सारे फैक्ट्स के साथ आप कंप्लीट कर सकें। हम इस सीरीज के लास्ट में एमसीक्यूज भी लगाएंगे, जो कि आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आपको हो सकता है एज it is आपको अपने एग्जामिनेशन या आपके टेस्ट सीरीज में देखने को मिलेंगे। Thank you.